दोस्तो पूर्या इन्वर्सिटी के अंतरगत जदी आपको बैचलर या फिर मास्टर डिगरी का नामंकन करना है तो उसके लिए अप्लिकेशन के तिथी को एक बार फिर से बढ़ाई गई है हलाकि इस तिथी को 31 और एक तारिक के डेट में ही क्लोज कर दिया गया था लेकिन बैचलर यानि कि ग्रजवेशन के लिए और मास्टर यानि कि चफी के लिए नामंकन के लिए उसके डेट को दोनों के डेट को शाट अगस्त कर दिया गया है देखिए आपके सामने बारी बारी से दुनों नोटिफिकेशन को हम ले करके आएंगे जो कि एक आठ यानि कि देखिए एक अगस्त के डेट में ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है और उसमें क्या लिखा हुआ है किसके मद में है ये चीज यहां से पढ़ते हैं उपर युक् हम जो कि मास्टर की डिगरी करना चाहते हैं कि पीजी करना चाहते हैं 21-23 सत्र ही है 2021 में उन्होंने अप्लिकेशन नहीं लिया था उससी को अभी 22 मिलिया जा रहा है 21-23 के लिए ही अभी आवे दन लिया जा रहा है जैदि आप 22 में भी आप पास किया है अभी ग्रेजिशन क लिए ज़िए हम लोग बात करें बैसलर के लिए तो बैसलर का भी बिल्कूल डेट बढ़ाया गया देखिया सपस्टूप से इसमें यह नोटिफिकेशन है इसके बारे में आपको बता दे रहे हैं यह नोटिफिकेशन एक आट को यह भी जारी किया गया है और इसमें क्या लिखा गया है जो भी बीए बीए बीसी बीकॉम या फिर वकेशनल को बीए बीसी बीसी ये सी एंडी जो भी कोर्स करना चाहते हैं उसके लिए भी साथ अगस्त तक बिस्तारित कर दी जाती है यहनि कि बहुत सारे बंदे पहले से तो करी चुके हैं सी बीए इसी यह बहुत सारे बोर्ड का 12 का रिजल्ट लेट से होने के वज़़ा से दोबारा बोर्ड ने डेट का डेट दिया था कि आप अप्लाइ करो लेकिन बहुत सारा स्ट्रेट उसमें भी छूट जा रहा था क्योंकि बहुत लोग के पास माकसीट नहीं था बहुत लोग लेट जनकारी प्र साथ अगस्त काने का मतलब कि एक सब्ता का बिल्कुल आपको फुल टाइम दिया जा रहा है आप साथ अगस्त तक में बिल्कुल अपने अप्लिकेशन को करी लेगी इसके बाद आपको डेट नहीं बढ़ाई जाए फिर आप फिर छूट जाएंगे और जदि आप पूर्ण